ओके, तो लास्ट टाइम हमने ये टोपोलॉजी कॉन्फ़िगर की थी, ठीक है, जिसमें 114 आउटसाइड का है, ठीक है, और 192.168.1 इनसाइड का सबनेट है। वन डॉट हंड्रेड हम इंटरनल इंटरफेस को असाइन करेंगे और one one four dot hundred external interface को असाइन करेंगे और जो मैनेजमेंट है वो सेपरेट है, ठीक है। तो हमने प्रॉपरली इसको कॉन्फ़िगर किया था, तो स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम कॉन्फ़िगर करेंगे एफएमसी को फर्स्ट टाइम, कि जब फर्स्ट टाइम आप प्लग करते हो एफएमसी को तो उसको किस तरह कॉन्फ़िगर करेंगे, ठीक है। तो जाते हैं यहाँ पे, ये वही टोपोलॉजी है जो लास्ट टाइम यहाँ पे हमने कॉन्फ़िगर की थी। तो सबसे पहले जाते हैं एफएमसी पे, ठीक है, और इसकी कंसोल पे जाके तो इसको ऑलमोस्ट रिक्वायर होता है half an hour to boot up, thirty to forty minute require होते हैं एफएमसी को बूट होने में first time. Then next time जब आप कॉन्फ़िगर कर लेते हो तो कम टाइम रिक्वायर होता है। तो ये बूटअप हो गया है। सबसे पहले आपने यूज़र नेम टाइप करना है एडमिन और पासवर्ड इसका है एडमिन वन टू थ्री। ये डिफ़ॉल्ट यूज़र नेम पासवर्ड दोनों डिवाइसेस के लिए, बल्कि तीनों डिवाइसेस के लिए, आईपीएस के लिए भी है जो सिस्को का है। तो एफएमसी एफटीडी दोनों का by default user name and password जो है वो एडमिन और पासवर्ड जो है एडमिन यूज़र नेम है और password A capital admin one two three है, ठीक है। अब अगर आप देखो तो यहाँ पे अगर आप लिनक्स से यूज टू हो तो लिनक्स में एक ये डॉलर साइन होता है और एक पाउंड साइन होता है, जिसको हम हैश भी कहते हैं या कुछ भी कहो। तो लिनक्स में क्या होता है, जब ये डॉलर साइन होता है तो मीन्स आप as a normal user login हो। तो इट मीन्स जब भी आपको कोई कमांड रन करना है तो आपको सूडो लिखना होगा, super user do. Same concept यहाँ पे है। अब मैं इनको कॉन्फ़िगर नहीं कर सकता क्योंकि हमने फर्स्ट टाइम इनको कॉन्फ़िगर करना है, ये आईपी एड्रेस असाइन करना है इस डिवाइस को, एफएमसी को। तो अगर मैं यहाँ पे लिख दूँ जो नेटवर्क Configuration है, कॉन्फ़िग नेटवर्क, सॉरी कन कॉन्फ़िगर तो नहीं आ रहा है वो कमांड। उसकी वजह यह है कि Configuration मैं इस मोड में नहीं कर सकता। तो दो तरीके हैं, या तो सूडो लिख के और नेटवर्क कॉन्फ़िग लिख के, सॉरी कॉन्फ़िग नेटवर्क लिख के और आप इसको कॉन्फ़िगर कर सकते हो। लेकिन हर दफ़ा जो भी कमांड आपने रन करना है आपने ये लिखना है सूडो, इसको सुपर यूज़र डू, ये लिनक्स टाइप है। या इससे बेहतर है कि मैं यहाँ पे लिख दूँ सूडो एस यू, तो ये पासवर्ड पूछेगा, पासवर्ड इसका बाय डिफ़ॉल्ट जो था अभी हमने टाइप किया था एडमिन वन टू थ्री। अब अगर आप चेक कर दो तो ये प्रॉम्प्ट जो है वो चेंज हो गया। अब यहाँ पे पाउंड साइन आ रहा है, इससे पहले ये डॉलर साइन था। तो मैं स्विच वर्क मैंने कर दिया, मीन्स कि जो पावरफुल यूज़र है उस प्रॉम्प्ट में, और अगर आप यहाँ पे देखो तो आप रूट है, रूट एडमिनिस्ट्रेटर होता है, पावरफुल यूज़र होता है लिनक्स में, ये भी लिनक्स बेस ही ऑपरेटिंग सिस्टम है। अब मैं कर सकता हूँ इसमें डायरेक्ट Configuration, ठीक है। अब मुझे सूडो लिखने की ज़रूरत नहीं है, तो आपकी मर्जी, हर कमांड के साथ जब भी रन करोगे फर्स्ट टाइम तो आपको ये सूडो लिखने बेहतर है या इससे अच्छा है कि एक ही कमांड लिख के और प्रॉम्प्ट चेंज कर दो। अब मैं यहाँ पे लिख दूंगा कॉन्फ़िगर, अब आ रहा है ऑटो, ऑटो कंप्लीट भी हो रहा है, कॉन्फ़िगर नेटवर्क, और एंटर कर दो। ये आपसे एक पूछेगा do you wish to configure I P four, तो टाइप यस कर दो। बाय डिफ़ॉल्ट इसकी I P forty five forty five है, लेकिन हमारे केस में डिफरेंट है, ten dot one dot one dot ten, और एंटर कर दो। सबनेट मास्क हमारा यही है, थ्री टाइम टू फाइव फाइव जो हमने डिसाइड किया था। डिफ़ॉल्ट गेटवे मैंने आपको वो लैब में शो किया था, तो डिफ़ॉल्ट गेटवे हमारा ये मैनेजमेंट पीसी है जो कि ten dot one dot one dot twenty है। आपके केस में कुछ और होगा। फिर ये कह रहे कि आर दी सेटिंग करेक्ट, तो यस ये करेक्ट है, और वाई टाइप कर दो, जो ऊपर आपको शो करे कि management I P ten one one ten, management network mask two five five two five five D zero और management default gateway ten one one twenty, yes कर दिया। हमें I P V six नहीं चाहिए तो मैंने एन टाइप कर दिया, ठीक है। और थोड़ी देर बाद ये अपडेट करेंगे। ये था इसका Configuration फर्स्ट टाइम जो है, या तो आपको कॉन्फ़िगर नेटवर्क कमांड लिखने के लिए सूडो लिखना होगा और या sudo S U switch user, मैंने वो कमांड टाइप कर दिया तो स्विच यूज़र हो गया, मैं रूट में चला गया, रूट पावरफुल एक यूज़र होता है लिनक्स में, और फिर मैं हर कमांड विदाउट सूडो रन कर सकता हूँ, ठीक है। आपकी मर्ज़ी, आपको जो मेथड पसंद है वो दोनों यूज़ कर सकते हो। मैंने मेंशन दोनों की है, शायद यहाँ पे मैं सूडो से कर रहा हूँ ये भी पता नहीं है। तो यहाँ से मैं एडमिन और पासवर्ड एडमिन वन टू थ्री, ठीक है, सूडो कॉन्फ़िग नेटवर्क ये टाइप करके और वाई कर दिया। तो यहाँ मैंने इस तरह किया है और लैब में मैंने शो कर दिया, मैंने सूडो एस यू लिख दिया। आपकी मर्जी, जो आपको पसंद है वो कर सकते हो।
अच्छा, ये टाइप करके इसके बाद जस्ट ये था, ये कॉन्फ़िगर हो गया, इसकी मैनेजमेंट आईपी कॉन्फ़िगर हो गया। अब पिंग करना है, ठीक है। ये आ गया, कंट्रोल एल से स्क्रीन क्लियर कर सकते हो। तो मैं गेटवे को पिंग कर लेता हूँ टेन डॉट वन डॉट ट्वेंटी, जो कि मैनेजमेंट पीसी है। यहाँ सिस्टम की ज़रूरत नहीं है, एफएमसी में डायरेक्ट पिंग कर सकते हो। तो गेटवे पिंग हो रहा है और यहाँ से एट डॉट एट कर रहा हूँ कि हो रहा है कि नहीं, आई बिलीव नहीं होगा, मैंने मुझे वो शेयर करना होगा इंटरनेट, कोई बात नहीं है, लेकिन बाद में अगर इंटरनेट चाहिए तो हम शेयर कर सकते हैं, फ़िलहाल नहीं हो रहा है। यहाँ डीएनएस की Configuration भी नहीं है properly, but anyway gateway ping हो रहा है, ये इनफ है हमारे लिए, एटलीस्ट हमारी रीचेबिलिटी वहाँ तक है, ठीक है। अब मैं क्या कर सकता हूँ, इसको एक्सेस कर सकता हूँ इस आईपी के थ्रू। तो यहाँ पे एच टी टी पी एस लिख दूंगा और टेन डॉट वन डॉट टेन लिख दूंगा, ठीक है, ब्राउज़र में। तो ये सर्टिफिकेट एरर देंगे, इसको एडवांस करके प्रोसीड कर दो, अनसेफ, ठीक है। और ये आ गया सिस्को एफएमसी। तो यहाँ पे एडमिन यूज़र नेम था और पासवर्ड एडमिन वन टू थ्री था। एंटर कर दो तो स्टोरी अभी ख़त्म नहीं है, पिक्चर अभी बाकी है। तो अब यहाँ से ये कुछ और ये आ गया। सबसे पहले ये फर्स्ट टाइम जब आप लॉगिन करोगे तो ये कह रहे कि एक तो पासवर्ड चेंज कर दो, कह रहे कि न्यू पासवर्ड, तो new password A B C at the rate one two three four five जो लैब पर्पस के लिए हम यूज़ करते हैं, और A B C at the rate one two three four five, दो दफ़ा वो नया पासवर्ड, लेकिन उसके लिए मस्ट है कि ये एट करेक्टर हो, अल्फा न्यूमेरिकल, ब्ला ब्ला ब्ला, आपको पता है जो कम्प्लेक्स पासवर्ड होता है। यहाँ पे प्रोटोकॉल आई पी फोर, ये टेन वन वन टेन, ये गेटवे, और यहाँ से मैं होस्ट नेम चेंज कर लेता हूँ एफ एम सी, ठीक है। डोमेन फ़िलहाल नहीं है तो गूगल डॉट कॉम रख दिया। प्राइमरी डी एन एस हमारा एट एट है, सेकेंडरी डी एन एस ये है और थर्ड डी एन एस ये रख दो। आ रहे हैं तो ये टाइप कर दी, वैसे भी मैं कुछ और टाइप कर रहा था जो ओपन डी एन एस के है, ठीक है। ये आ गया। इसके बाद टाइम सेटिंग है इस पर योर कंट्री और जो आप कर रहे हो, बाय डिफ़ॉल्ट ये अमेरिका न्यूयॉर्क है, तो मैं इसको चेंज कर रहा था, तो इस पर क्लिक करके इसके टाइम जो है वो चेंज कर सकते हो। तो इस पर यहाँ पे तो मैं एशिया कर लूँगा और यहाँ से रियाज शो चूज़ कर दूँगा, ये है, सेव कर दिया और इसको डन कर दो। मैं इसलिए शो कर रहा हूँ, अगर इन केस चेंज करना है तो ये कर सकते हो। एन टी पी ये बाय डिफ़ॉल्ट जो हम पढ़ चुके वह भी ये तीन आ रहे थे, याद है एफ टी डी में। यह भी आपकी मर्जी, आपने ये एन टी पी यूज़ करनी है या टाइम डॉट गूगल का यूज़ करना है वो कर सकते हो, और अगर क्लॉक आपने मैनुअली करना है तो वो भी कर सकते हो। <clears throat> यहाँ से रूल अपडेट करने हैं। अभी वैसे नो नॉर्मली जब रियल वर्ल्ड में करते हैं तो यहाँ ये चेक कर लेते हैं ताकि सारी चीज़ें एक ही दफ़ा हो जाए। याद है वो जियो लोकेशन जो वहाँ पे थे, यहाँ पे अपडेट जो है या बाकी ऑटोमेटिक अपडेट और सारी चीज़ें वो हम नहीं करना चाहते, अदरवाइज़ यू टिक कर सकते हो इसको। लाइसेंस हमारे पास नहीं है, जो हम यूज़ करेंगे तो ये सब कुछ क्लिक करके यहाँ पे आपने क्लिक करना है I have read and agree, so इसको अप्लाई कर दो, दैट्स इट। ये फर्स्ट टाइम Configuration था किस चीज़ का, एफएमसी का, लेकिन इसको टाइम रिक्वायर होगा फाइव टू टेन मिनट जब ये आप एग्री कर लेते हो और अप्लाई कर लेते हो, ठीक है। तो तब तक हम यहाँ अपने आप को बिजी कर रहते हैं। तो फिर ब्राउज़र में मैंने आईपी लिख दी, वही पासवर्ड एडमिन और एडमिन वन टू थ्री टाइप कर दिया, लॉगिन करके सबसे पहले पासवर्ड चेंज कर दिया, फिर यहाँ पे डोमेन नेम, डीएनएससी डिटेल वगैरह वो चेंज कर दिए, ठीक है, और टाइम सेटिंग चेंज कर दिया और ये एग्री करके अप्लाई कर दिया। अब यहाँ पे ऑलमोस्ट मुझे फाइव टू टेन मिनट वेट करना होगा, तब जाके आपको ये एफएमसी ओपन हो जाएगा और ये डैशबोर्ड जो है summary dashboard, by default summary dashboard जो है ये आप ओपन हो जाएगा बाय डिफ़ॉल्ट। लेकिन बाद में अगर आप चाहे तो आपको कोई और डैशबोर्ड आप चाहे तो ओपन कर सकते हो, ठीक है, बाय डिफ़ॉल्ट रख सकते हो, मेरा मेन मकसद ये है। लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट ये मेथड होता है समरी डैशबोर्ड जो है ये आपको इस तरह नज़र आएगा, ठीक है। तो एफएमसी हम ऑलरेडी पढ़ चुके हैं कि ये एक सेंट्रलाइज मैनेजमेंट है जहाँ से एक से ज़्यादा एफटीडी को हम कॉन्फ़िगर कर सकते हैं एक सेंट्रलाइज लोकेशन से, ठीक है। और इसकी मैनेजमेंट आईपी को हमने आईपी एड्रेस असाइन कर दी। बाय डिफ़ॉल्ट ईथरनेट ज़ीरो जो होता है ये मैनेजमेंट इंटरफेस होता है। अगर आप चाहे तो एक से ज़्यादा इंटरफेसेस को भी आप मैनेजमेंट इंटरफेस बना सकते हो, डिफरेंट सबनेट में भी रख सकते हो, क्योंकि अगर ह्यूज नेटवर्क है तो उस केस में। तो तब तक मैं थोड़ा सा स्टॉप कर लेता हूँ।
अच्छा अहमद भाई
हम्म,
अ, मेरे।
तो ये हो गया। तो ये अप्लाई सेटिंग है और आप इस लिंक पे ये खुद करेंगे या अगर आपको बहुत जल्दी है तो इस लिंक पे क्लिक कर दो, ठीक है। तो ये आ गया ऑटोमेटिकली। तो ये समरी डैशबोर्ड बाय डिफ़ॉल्ट आपको शो करेंगे। ये था फर्स्ट टाइम Configuration। जब आप एफएमसी को फर्स्ट टाइम कॉन्फ़िगर करोगे तो वो ये प्रोसेस अपने फॉलो करने हैं, ठीक है। तो मैं क्विकली रिवाइज कर लेता हूँ। By default user name and password ये है, ये इशू आपको आ सकते हैं।
उसके बाद आपको सूडो लिखना होगा, कॉन्फ़िग नेटवर्क कमांड ख़ुद से लिखना होगा, ऑटो कंप्लीट नहीं होगा अगर आप इसको फॉलो कर रहे हो। या सूडो एस यू लिख के और एंटर कर दो और एडमिन वन टू थ्री पासवर्ड टाइप कर दो, ठीक है। उसके बाद ये आपसे तीन चीज़ें पूछेंगे, जो आपका आईपी एड्रेस है, सबनेट मास्क है और गेटवे है, ठीक है। आई पी सिक्स हमें नहीं चाहिए, नो कर दो। और यहाँ से गेटवे एक दफ़ा पिंग करके ट्राई कर दो कि सब कुछ सही है या नहीं है, ठीक है। और फिर ब्राउज़र में वही आईपी लिखी, लेकिन सेकंड मिस्टेक स्टूडेंट कभी कभार कर लेते, वो एच टी टी पी लिख देते, ये एच टी टी पी एस है। वही यूज़र नेम एंड पासवर्ड और ये सेटिंग करके जो अब हम कर चुके, ठीक है। और उसके बाद जो है ये फाइव टू टेन मिनट रिक्वायर होते हैं सेटिंग अप्लाई करने में और आपको डैशबोर्ड जो है वो नज़र आ जाएगा।